तो कैसे है आप लोग? Motorola G64 5G mobile में आपको एक बिग पंच होल डिस्प्ले देखने को मिल रहा है। उसके साथ साथ सिक्स एन एम आर्किटेक्चर में बिल्ड हुआ एक 5G प्रोसेसर भी मिल रहा है और इसके अलावा 50 मेगापिक्सल का डुअल कैमरा देखने को मिल रहा है। तो और क्या क्या फीचर्स इस मोबाइल में आपको मिल रहा है, ये मोबाइल आपके लिए वैल्यू फॉर मनी फोन होगा कि नहीं, जानने के लिए ये वीडियो आपको पूरा देखना पड़ेगा। तो हेलो फ्रेंड्स, मैं susmita और आप देख रहे हैं susmita tech review चैनल। तो पहले ही हम जान लेते हैं कि इस मोबाइल में आपको डिस्प्ले कौन सा मिल रहा है। इस मोबाइल में आपको मिल रहा है 6.5 inch full H D plus I P S punch hole display. इसका रिफ्रेश रेट है 120 हर्ट्ज, इसका टच सैम्पलिंग रेट है 240 हर्ट्ज, इसका ब्राइटनेस है 560 निट्स। इस डिस्प्ले के प्रोटेक्शन के लिए गोरिल्ला ग्लास 3 का प्रोटेक्शन देखने को मिल जाएगा। इस मोबाइल में आपको 6.5 inch full H D plus I P S display देखने को मिल रहा है, यानी डिस्प्ले का वीडियो व्यूइंग एक्सपीरियंस बहुत ही अच्छा होने वाला है। और उसके साथ साथ पंच होल डिस्प्ले का यूज किया गया है, यानी डिस्प्ले का लुक एडवांस लेवल का होगा। और 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिल रहा है, यानी रिफ्रेश रेट आपको काफी अच्छा मिल रहा है। रेगुलर डे यूज का काम करने के टाइम या मल्टीटास्किंग करने के टाइम ये डिस्प्ले बहुत ही फास्ट और स्मूथ काम करेगा। इसके अलावा 240 हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट मिल रहा है, यानी इस मोबाइल के टच रिस्पॉन्स भी बहुत ही अच्छा होगा। और आईपीएस डिस्प्ले होने के साथ साथ 560 निट्स का ब्राइटनेस मिल रहा है, यानी ब्राइटनेस आपको काफी अच्छा मिल रहा है। इंडोर सिचुएशन के साथ साथ आउटडोर सिचुएशन में भी इस मोबाइल की विजिबिलिटी बहुत ही अच्छी तरीके से काम करेगा। ये मोबाइल प्लास्टिक बिल्ड है और इसमें IP52 का स्प्लैश प्रूफ डिजाइन देखने को मिलेगा, यानी थोड़े से पानी के छींटे या डस्ट पार्टिकल से आपके मोबाइल में उतना कोई फर्क नहीं आएगा। वजन के बारे में अगर बात करें तो इस मोबाइल के वजन है 192 ग्राम के आसपास और इसका थिकनेस है 8.89 mm। इस मोबाइल में एंड्रॉइड 14 ऑपरेटिंग सिस्टम स्टॉक एंड्रॉइड के साथ देखने को मिल जाएगा, यानी इस मोबाइल में आपको एक क्लियर यूजर इंटरफेस देखने को मिलेगा और इसमें कोई भी एडवेयर और ब्लॉटवेयर देखने को नहीं मिलेगा। और थोड़ा बहुत जो प्रीलोडेड ऐप वगैरह आप देख सकते हैं इस मोबाइल में, वो आप मैनुअली डिलीट कर सकते हैं। बैटरी के बारे में अगर बात करें तो इस मोबाइल में आपको 6000 एम एच का लिथियम पॉलीमर बैटरी 33 वाट फास्ट चार्जर के साथ देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा type C charging port, 3.5 mm headphone port और dual speaker with Dolby Atmos देखने को मिलेगा।
और सबसे अच्छी बात यह है कि इस मोबाइल के इन बॉक्स आपको एक 33 वाट का एडेप्टर देखने को मिल जाएगा। सिक्योरिटी के बारे में अगर बात करें तो इस मोबाइल में साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर और फेस अनलॉक की सिक्योरिटी सिस्टम मिलेगा, जो 240 हर्ट्ज टच सैम्पलिंग रेट होने की वजह से बहुत ही फास्ट काम भी करेगा। और ये मोबाइल तीन कलर वेरिएंट में मार्केट में लॉन्च हुआ है, मिंट ग्रीन, पर्ल ब्लू और आईसी लिलैक। तो इन तीन कलर्स में से आपको सबसे ज्यादा कौन सा कलर पसंद है कमेंट करके जरूर बताना, क्योंकि आपके हर एक कमेंट मेरे लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। रियर कैमरा की अगर बात करें तो इस मोबाइल में आपको 50 मेगापिक्सल का डुअल कैमरा देखने को मिलेगा। इसका जो प्राइमरी लेंस है वो है 50 मेगापिक्सल का और इसका एपर्चर है एफ वन पॉइंट एट। इसमें ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन देखने को मिलेगा, यानी वीडियो उठाने के टाइम आपके हाथ थोड़ा कांप भी जाए तो आपके वीडियो स्टेबल रहेगा। और इसके अलावा 8 मेगापिक्सल का एक अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस देखने को मिलेगा। इस कैमरे के साथ आप 30 फ्रेम पर सेकंड में फुल एचडी वीडियो शूट कर सकते हैं, यानी इस मोबाइल के रियर कैमरास के साथ आपको एवरेज लेवल का फोटो या वीडियो का आउटपुट देखने को मिल जाएगा। आप इस मोबाइल के साथ बहुत ही हाई क्वालिटी के फोटो या वीडियो शूट नहीं कर सकते हैं। इस मोबाइल के फ्रंट में आपको 16 मेगापिक्सल का एक सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाएगा। इसका एपर्चर है एफ टू पॉइंट फोर। इस कैमरे के साथ आप 30 फ्रेम पर सेकंड में फुल एचडी वीडियो शूट कर सकते हैं, यानी इस मोबाइल के फ्रंट कैमरा के साथ भी आपको एवरेज लेवल का फोटो या वीडियो का आउटपुट देखने को मिल जाएगा। कनेक्टिविटी के बारे में अगर बात करें तो इस मोबाइल में आपको 5G, Wi-Fi 5 dual band, Bluetooth 5.3, dual 4G VoLTE देखने को मिल जाएगा। प्रोसेसर के बारे में अगर बात करें तो इस मोबाइल में आपको मीडियाटेक डायमेंसिटी 7025 प्रोसेसर देखने को मिलेगा। ये एक सिक्स एन एम ऑक्टाकोर प्रोसेसर है और इसका मैक्सिमम क्लॉक स्पीड है 2.5 गीगाहर्ट्ज। इसमें I M G B X M eight two five six G P U का यूज किया गया है और ये चिपसेट इस मोबाइल के साथ नया नया लॉन्च हुआ है और इसका परफॉर्मेंस भी बहुत ही अच्छा होने वाला है। इस मोबाइल में आपको सिक्स एन एम आर्किटेक्चर में बिल्ड हुआ एक प्रोसेसर मिल रहा है, सिक्स थाउजेंड एम एच का बैटरी मिल रहा है और आई पी एस डिस्प्ले मिल रहा है, यानी बैटरी बैकअप आपको बहुत ही अच्छा मिलने वाला है। और मल्टीटास्किंग या रेगुलर डे उसका काम इस मोबाइल के साथ आप बहुत ही अच्छी तरीके से कर पाओगे और गेम भी आप इस मोबाइल के साथ बहुत ही अच्छी तरीके से खेल पाओगे। ये मोबाइल दो स्टोरेज वेरिएंट में मार्केट में लॉन्च हुआ है, eight G B, one twenty eight G B और twelve G B, two fifty six G B. इसका रैम टाइप है L P D D R four X और इसका स्टोरेज टाइप है U F S two point two.
इसमें हाइब्रिड सिम स्लॉट सपोर्ट करेगा। इस मोबाइल के eight G B one twenty eight G B variant का मार्केट प्राइस है fourteen thousand nine hundred and ninety nine rupees और twelve G B two fifty six G B variant का मार्केट प्राइस है sixteen thousand nine hundred and ninety nine rupees. तो बजट के अगर हिसाब करें तो इस मोबाइल में आपको एक पंच होल डिस्प्ले मिल रहा है, उसके साथ साथ रिफ्रेश रेट और टच सैम्पलिंग रेट भी आपको काफ़ी अच्छा मिल रहा है और ब्राइटनेस भी इस मोबाइल में बहुत ही अच्छा दिया हुआ है। और इसके अलावा 50 मेगापिक्सल का डुअल कैमरा देखने को मिल रहा है और 6000 थाउजेंड का एक बिग बैटरी मिल रहा है, यानी इस मोबाइल के बैटरी बैकअप बहुत ही अच्छा होने वाला है। और सबसे अच्छी बात यह है कि इस मोबाइल में आपको एक बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस वाला सिक्स एन एम आर्किटेक्चर में बिल्ड हुआ एक प्रोसेसर मिल रहा है, जिसका परफॉर्मेंस बहुत ही धमाकेदार होने वाला है। तो आप में से जो कोई भी बहुत ही फास्ट मल्टीटास्किंग करना चाहते हैं या रेगुलर डे उसका काम करना चाहते हैं, उसके लिए ये मोबाइल बहुत ही परफेक्ट होने वाला है, बहुत ही कम बजट रेंज में। तो मेरे हिसाब से तो ये मोबाइल एक बहुत ही अच्छा वैल्यू फॉर मनी फ़ोन होने वाला है आपके लिए। तो इस मोबाइल के बारे में आपका क्या राय है कमेंट करके ज़रूर बताना, और वीडियो अगर अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर करके जाना और ऐसे ही मोबाइल से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके जाना।